कुल्लू जिला के महाराजा कोठी, लगघाटी, मणिकरण घाटी व आनी उपमंडल में लहसुन की फसल में बीमारी लगने से हजारों किसानों के चेहरे पर चिंता की लकीरें खिंच गई है। लगघाटी के किसानों ने कृषि विभाग के विशेषज्ञों से खेतों का निरीक्षण कर उचित उपाय से बीमारी के निदान की मांग की है। कुल्लू जिला की लगघाटी के सैकड़ों गाँवों के हजारों किसानों की लहसुन की फसल में बीमारी लगने से किसान काफी परेशान है। लहसुन की फसल में बीमारी लगने से खेत खाली हो रहे हैं, जिससे हजारों किसानों की लहसुन की फसल पर खतरा मंडरा रहा है। स्थानीय किसान सुखराम ने बताया कि कुल्लू जिला में बड़े पैमाने पर लहसुन की फसल उगाई जाती है। पिछले तीन सालों से लहसुन की फसल गंभीर बीमारी की वजह से खराब हो रही है, जिससे किसानों को काफी नुकसान हो रहा है।
किसानों की आजीविका के एक मुख्य साधन जो है ये लहसुन पूरे कुल्लू ज़िले के अंदर एक फसल ऐसी है जिससे कि किसान लाखों रुपए हर साल कमा रहा है। पर दो सालों से बीमारी ने बहुत तंग कर रखा है। इसका कोई समाधान अभी तक विभाग भी ढूंढ नहीं पाया। हम बार बार आग्रह करते हैं कि कृषि विभाग आकर कोई कैंप लगवा कर लोगों के बीच एक जागरूकता शिविर लगाएँ, जिससे कि इस बीमारी का को है जड़ से मिटाया जा सके। अब बीमारी से जी लहसुन की फसल बहुत बुरी तरह प्रभावित हुई है। एक जो एक कीड़ा टाइप जो एक जड़ों में लग रहा है, जिससे कि वो जड़ें खाकर ख़त्म कर देता है। और काफ़ी हम हालाँकि ग्रामीण क्षेत्रों में ऊपर देहात एरिया में जो हमारे पचास परसेंट फसल जो है तबाह हो चुकी है इससे। हम तो विभाग से आग्रह करते हैं कि कोई इसका समाधान किया जाए, कोई कैंप लगवाया जाए, जागरूक किया जाए कि किस प्रकार की स्प्रे या कौन सी ऐसी दवाई इसके लिए स्प्रे करें जिससे कि कीड़ा मर जाए। खासकर कुल्लू कुल्लू ज़िले के मराजा घाटी, लग वैली, अपना मणिकर्ण वैली, खराल वैली, इन सभी क्षेत्रों में खासकर लोअर बेल्ट को छोड़कर बीमारी का काफ़ी ज़्यादा प्रभाव हुआ है। मैं तो विभाग से चाहूँगा कि शीघ्रातिशीघ्र कोई उचित कदम उठाएँ जिससे कि इस बीमारी को रोका जा सके।
कृषि विभाग के विषयवाद विशेषज्ञ अधिकारी प्रदीप ठाकुर ने कहा कि कुल्लू जिला में काफी किसानों की लहसुन की फसल में स्टेम फाइलम लीफ संपोट बीमारी का प्रकोप आया है। उन्होंने कहा कि किसानों से उन्होंने आग्रह किया है कि बीज प्रमाणीकृत एजेंसी से खरीदें। उन्होंने कहा कि लहसुन का बीज खेतों में लगाने से पहले मैनकोजेब और कार्बनडाइजिम में भिगोकर लगाएँ, जिससे लहसुन के पौधे में फंगस की बीमारी नहीं आएगी।
देखो, जो कुल्लू ज़िला से काफ़ी जो किसान हमारे पास आ रहे हैं, आजकल उनकी जो खेतों में ये बीमारी लगी है तो हमने भी कुछ फील्ड विज़िट की तो उसमें हमने ये पाया कि यहाँ पर एक तो जो हमने किसानों को मोटिवेट किया है कि वो जो बीज है वो रिलायबल सोर्सेज से लें, मतलब जो प्रमाणी प्रमाणीकृत बीज है वहीं से लें। जैसे जो हमारे सीड सर्टिफिकेशन एजेंसी जो प्रमाणित करती है बीज, उन्हीं को लें और उन्हीं को अपने खेतों में लगाएँ, रिलायबल सोर्सेज लें, हर कहीं से बीज ना खरीदें वो। और जब भी वो बीज लगाएँ तो अपने जो बीज को है मैनकोजेब और कार्बनडाजिम से उसको ट्रीट कर लें पहले, लगाने से पहले। उससे क्या होता है कि वो जो फंगस है वो लेटर स्टेजेस में जो प्लांट के साथ वो आती नहीं है। और अपने खेत की जो साफ़ सफाई रखें, उससे भी ये बीमारी आगे नहीं फैलती। और कोशिश करें कि जो क्रॉप रोटेशन है, मतलब फसल चक्र जो, उसको अपनाएँ। हर साल जैसे एक ही फसल एक ही जगह लगाने से ये बीमारी बार बार आ रही है। तो ये जो बीमारी हमने पाया, ये बीमारी इसको बोलते हैं स्टेम फाइलम लीफ स्पॉट। इसमें क्या होता है कि जो हमारे पौधे हैं उसकी ब्रांचेस में जो है पत्तों में जो जामुनी रंग के चकत्ते पड़ जाते हैं। तो हम लोगों को यही एडवाइस करते हैं कि आप अपने जो खेतों में हैं अभी इस स्टेज पे जो है स्प्रे, जैसे आपकी कार्बनडाजिम होगी और मैनकोजेब है, उसका मैनकोजेब का ढाई ग्राम और कार्बनडाजिम का एक ग्राम प्रति लीटर घोल में बना के उसको स्प्रे करें। ज़्यादातर जो एरिया हमारे पास है, जैसे लगवैली की जो बेल्ट है इस एरिया में, और ख़ासकर जो पहानाड़ा बेल्ट जो हमारी है, इस तरफ जो काफ़ी प्रकोप है इस चीज़ का, और आने वाली बेल्ट में भी कुछ जगह ही प्रकोप हमने पाया है। हम किसानों को यही सलाह देते हैं कि वो फसल चक्र अपनाएँ और कोशिश करें कि फसल जो विविधीकरण है, क्रॉप डाइवर्सिफिकेशन करें, एक ही फसल को ना लेके और भी जो नकदी फसलें हैं उसकी ओर मुड़ें, ताकि आपकी एक अगर फसल जो है, हो सकता है क्लाइमेट की वजह से अगर ज़्यादा बारिश हो या सूखा पड़ जाए, उसकी वजह से अगर आपकी फसल जो है मेन फसल ख़राब होती है तो आप उसको दूसरी कवर क्रॉप जो है उससे आप कवर कर सकते हैं। इसलिए हम किसानों को यही सलाह देते हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा फसल विविधीकरण की ओर जाएँ।
सिटी चैनल के लिए कुल्लू से Dalip Thakur की रिपोर्ट।